श्री गनेशाय नमाहा, नमशकार दोंस्तों दोस्तो ए राशि फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिती ही लेकर आती है इस वजे से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में आठवे स्थान में रहेंगे इस जगे पर चंद्रमा का होना ठीक नहीं होता है इस समय में आपको कई मामलों में तकलिपे उठानी पड़ सकती है लेकिन कुछ मामलों में सफलता भी इस दिन देखने को मिलेगी चंद्रमा मन के कारक होते है और चंद्रमा के अश्टम भाव में होने से इस दिन आपका मन परेशान रह सकता है चिंतित रह सकता है आप किसी पुरानी उलजन में उलजे नजर आओगे इस समय में किसी अपने की याद भी आपको सता सकती है इस समय में आप इमोशनली काफी विक्र होगे। जी हाँ इस समय में आप इमोशनली काफी विक्र होगे। दिन ठीक नहीं रहेगा लेकिन अचानक से धनप्राप्ति के योग अश्टमभाव आपको दे रहा है दोस्तों चंद्रमा के अश्टमभाव में होने से आपको वहां से धनप्राप्त हो सकता है जहां से आपने कभी सोचा भी नहीं था इस समय में कोई ऐसे डिल साइन हो सकती ह जिसके बारे में आपने बिल्कुल भी नहीं सोचा था और वो काम जिसे लेकर आप confident है उसमें असफलता भी आपको दिख सकती है इस वज़े से surprise इस समय में मिल सकता है वो surprise अच्छा भी हो सकता है और वो surprise आपको दुखी भी कर सकता है इसलिए ये दिन आपको साउधानी पु इस समय में सेहत से सम्मंदित परिशाने भी घेर सकती है सिर में दर्द रह सकता है पचन शक्ती कमजोर रहेगी इस समय में अगर BP की परिशानी है तो अपना खास ख्याल जरूर रखे अपने medication का अच्छे से ध्यान रखे और अपने खाने पिने का ध्यान इस दिन आपके ल ले तो हो सकता है दिन बहुत बढ़िया जाए स्टुडेंट्स के लिए भी ये दिन कुछ खास नहीं रहेगा पढ़ाई में concentrate नहीं कर पाओगे कोई ना कोई रुकावट आपको disturb कर सकती है आज अगर आप चंदन या केसर का तिलक अपने माथे पर लगाते हो तो आप शान कर्शनचीप में आपको इस दिन अपनी बोली पर नियंतरन रखना काफी जरूरी रहेगा इस दिन आपको तोल मोलकर बोलना अच्छा रहेगा और एक दूसरे की गलतियों को इस दिन नजर अंदास करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा इस दिन आप कोई बड़ा एहम फैस इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो प्रार्थना में किसी भी उपाय से ज्यादा शक्ती होती है तो अपने इश्ट देव को याद करे उनका आवाहन करे और उनसे प्रार्थना करे कि आपका दिन काफी अच्छा रहे मोज मस्ती भरा रहे दोस्तो साथ ही इस दिन मंदिर जरूर जाए और भगवान से प्रार्थना करे और साथ ही एक रुपे का सिक्का मंदिर के मुख्य गुलक में डालना ना भूले इन उपायों से आपका दिन काफी अच्छा जाएगा अपनी सोच पॉजिटिव रखे और जीवन के हर पल का आनन देने की कोशिश करे दोस्तो ये राशी फल चन्दर राशी पर आधरीत है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगदरशन की तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीज़ों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीज़े नजर नहीं आती वह चीज़े हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीज़ों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है, इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आती है, कहीं भी जूते चपल फेक देते है, कहीं पर भी उतार देते है कुछ कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूते या चपल डायरेक्ली उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे और उनको उनकी जगये पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे, साथ ही दोस्तो एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी ह होता है, हमारे घर के चट के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती है, व पूरी तरह से साप सुतरा रखें, जी हाँ साप सुतरा रखना है, और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है, दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे, और हम जितना पास सकते हैं, उतना नहीं पास सकेंगे, क्योंकि ये चीजे हमें कही चल्मक की थे हमारे जीवन में पीछे रहेगी इस वज़े से घर के छट को पूरी तरह से साप रखेयों हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीड़ियां हैं उन सीड़ियों के निचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐस कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नह मिलेगी क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूड़ा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर पसंद नहीं होत मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीची की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घ और गिया है, इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चेड़-शे क्योंकि वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हां वो अशुब माना जाता है घर में मक अशे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उ कोने की साफ सपाई जरूर करें दोस्तों मुख्यद्वार भी हमेशा साफ सुत्रा रखें मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखें और सद के नए स्त्रोथ भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नह हैना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तों कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीर होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हां इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटना ये घटित होना शुरू हो जाता ह हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद